नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई और अमेजिंग वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको कुछ प्लेटफॉर्म्स के बारे में बताऊंगा जिस पर आप ब्लॉगिंग कर सकते हैं और साथ ही शॉर्ट में बताऊंगा उनकी एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या के बारे में, और ये भी बताऊंगा कि आपको किसे यूज़ करना चाहिए और किसे नहीं यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों, पहले नंबर पर जो मैं बताने जा रहा हूँ वो है मीडियम डॉट कॉम। एक ऐसी वेबसाइट है जहाँ आप अपने पैशन को उभार सकते हो। दोस्तों, एक फ्री प्लेटफॉर्म है जिस पर आप फ्री में ब्लॉगिंग कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी एडवांटेजेस के बारे में। तो यहाँ पर आप पैसे कमा सकते हो, आप ब्लॉगिंग करके यहाँ पर पैसे हंड्रेड परसेंट कमा सकते हो। आप इस पर अपने पैशन को लोगों तक पहुँचा सकते हो, लाइक माइंडेड पीपल के साथ आप इंटरेक्ट कर सकते हो, एक तरीके से अपने फॉलोअर्स को बढ़ा सकते हो। ठीक है दोस्तों, और फ्री टू यूज़ है। और अगर इसकी डिसएडवांटेजेस की बात करें तो यहाँ पर आप कोई भी कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते, मतलब यहाँ पर आप अपने हिसाब से कोई भी थीम नहीं लगा सकते, कुछ चीज़ भी एडिट नहीं कर सकते। ये एक वेबसाइट है, इनका खुद का प्लेटफॉर्म है, बस आप यहाँ पर अपने आर्टिकल को पब्लिश कर सकते हैं। दूसरा जो प्लेटफॉर्म है वो है दोस्तों लिंक्डइन। बहुत ही फेमस वेबसाइट है जहाँ पर काफ़ी लोग ब्लॉगिंग कर रहे हैं दोस्तों आज के टाइम में भी। इसकी एडवांटेजेस के बारे में बात करूँ दोस्तों मैं, तो यहाँ पर आप कस्टमाइजेशन कर सकते हो, ये इसकी एक बड़ी एडवांटेज है दोस्तों। और साथ ही ये फ्री टू यूज़ है, मतलब आप यहाँ पर फ्री में एकदम ब्लॉगिंग कर सकते हो। और दोस्तों पैशन को तो आप यहाँ पर उभार ही सकते हो, अपने फॉलोअर्स को भी बढ़ा सकते हो। और दोस्तों अगर इसकी डिसएडवांटेज इसकी बात करें, सबसे बड़ी डिसएडवांटेज इसकी यही है कि यहाँ पर आप डायरेक्टली कोई भी पैसा नहीं कमा सकते। तो दोस्तों जो तीसरा प्लेटफॉर्म है वो है दोस्तों Blogger डॉट कॉम, जिसे आप सभी एकदम अच्छी तरीके से जानते हैं। इस पर दोस्तों मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी और आगे भी मैं इस पर वीडियो बनाता रहूँगा दोस्तों। अगर इसकी बात करें तो दोस्तों बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है पैसा कमाने का, और दोस्तों एक ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है गूगल का। यहाँ भी दोस्तों आप अपने पैशन को पूरी तरीके से उभार सकते हो, अपने फॉलोवर्स को ग्रो कर सकते हो। साथ ही जो सबसे एक और जो इसकी एडवांटेज है दोस्तों वो है आप राइट ऑडियंस तक पहुंच सकते हो अगर आपके कंटेंट में दम है तो। ठीक है दोस्तों, और अगर इसकी डिसएडवांटेजेस की बात करें तो दोस्तों आपको यहाँ पर ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं मिलती है, मतलब कुछ तो कस्टमाइजेशन मिलती है पर ज़्यादा नहीं मिलती, कि एकदम फुल्ली कंट्रोल नहीं बोल सकते हम कि आपका इस पर फुल्ली कंट्रोल होगा, ऐसा नहीं कह सकते। तो दोस्तों जो नेक्स्ट जो है फोर्थ नंबर पर वो है दोस्तों वर्डप्रेस डॉट कॉम। एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर वेबसाइट है दोस्तों, ब्लॉगिंग के लिए जिसे ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं, क्योंकि आजकल जो लोग पहले ब्लॉगर पे थे वो भी अब धीरे धीरे वर्डप्रेस पर अपना ब्लॉग शिफ्ट कर रहे हैं। क्योंकि यार सबसे बड़ी एडवांटेज इसकी यही है कि दोस्तों इसमें फुल कस्टमाइजेशन मिलता है, मतलब आप हर तरीके से अपनी वेबसाइट को एक प्रोफेशनल लेवल की बना सकते हो और फ्री टू यूज़ वेबसाइट है दोस्तों। पर दोस्तों अगर इसकी डिसएडवांटेज इसकी बात करें तो दोस्तों इसकी ए, एक डिसएडवांटेज है दोस्तों, वो है कि यहाँ पर आपको डोमेन और होस्टिंग बाय करनी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको डोमेन और होस्टिंग नहीं मिलेगी ब्लॉगर की तरह। ब्लॉगर की एक फ्री डोमेन और होस्टिंग आपको मिलती है, पर यहाँ पर आपको कोई डोमेन और होस्टिंग नहीं मिलेगी, यह आपको पहले से बाय करना पड़ेगा। और बाकी आप उस प्लेटफॉर्म को पूरी तरीके से ब्लॉगिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हो फ्री में। ठीक है दोस्तों, तो एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट है डोमेन और होस्टिंग की। तो ये कुछ चार पांच प्लेटफॉर्म थे जिसके बारे में मैंने आपको भी बताया। पर ऐसा नहीं कि आप आपने सुनते कि भाई जिससे अर्निंग हो रही है उस पर अपना ब्लॉग बना लिया, नहीं दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर अभी रिकमेंड करूँगा ओनली ब्लॉगर डॉट कॉम, अगर आपको फ्री में काम करना है तो दोस्तों। और अभी आप किसी और पर ब्लॉग नहीं बनाना दोस्तों। मैंने मीडियम के बारे में बताया था कि यहाँ पर आप पैसे कमा सकते हो, पर अभी नहीं बनाना दोस्तों उस पर आप अपना ब्लॉग, क्योंकि तो फ्री टू यूज़ है, पर उसकी कुछ ऐसी बातें जो आपको भी पता नहीं है दोस्तों। और इस पर मैं एक वीडियो लाने वाला हूँ दोस्तों, आगे एक वीडियो लाने वाला हूँ जिसमें मैं उसके बारे में पूरी डिटेल्ड वीडियो रहेगी दोस्तों, पूरे उसके बारे में आपको बताऊंगा कि कैसे आपको वहाँ पर क्या करना है और किसे करना है किसे नहीं करना है दोस्तों। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना यार, ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए।